तो गाइस यहाँ हमारे लोगों के अंदर ना सैडनेस भरा पड़ा है, उनकी रगों में खून नहीं सैडनेस बहता है भाई, सैडनेस। अगर गलती से कोई भी सैडनेस की वीडियो या कोई अच्छी सी पोएट्री की वीडियो आ जाती है ना, तो यार वो अपने मोबाइल के अंदर सेव करते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर अपलोड करते हैं, स्टेटस लगाते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर स्टेटस लगाते हैं, अपलोड करते हैं, मैसेंजर के ऊपर, स्नैपचैट, पता नहीं कहाँ कहाँ वो शेयर करते हैं। अपनी कोई जीएफ को भेज रहा है, कोई अपने फ्रेंड को भेज रहा है, कोई लड़कों को भेज रहा है। तो इसका आपको फायदा उठाना चाहिए। तो आप बोलोगे यार इसका हम फायदा कैसे उठा सकते हैं? भाई आप भी अपनी वीडियोस बना सकते हैं यार, आप अपनी सैडनेस की पोएट्री की वीडियो बना सकते हैं। आप बोलोगे भाई हमको तो यार बनानी नहीं आती, तो यार आपका भाई किस लिए बैठा है? तो आज की इस वीडियो में हम यही तो सीखने वाले हैं कि हम कैसे इस पोएट्री वाली वीडियो बना सकते हैं, और उसके साथ साथ आप अपना TikTok के ऊपर एक अकाउंट बना सकते हैं जहां पर आप ये पोएट्री वाली वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं। वहां से आपको फैन मिल सकता है, आपको लाइक्स मिल सकते हैं, फॉलोवर्स मिल सकते हैं। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? Welcome back to another new video. तो दोस्तों आज की भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप sad poetry video बना सकते हो, पोएट्री videos को बना सकते हो अपने android मोबाइल के अंदर। क्योंकि दोस्तों आजकल ये वाली वीडियोस बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे चल रही हैं, हर कोई इसको पसंद करता है। मीन्स हमारे लोगों के अंदर एक इतना सैडनेस आ गया है ना, मीन्स उनके रगों में खून नहीं सैडनेस बहता है। अगर गलती से उनके सामने कोई वीडियो आ जाए ना, तो यार उसको लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, उस अकाउंट को फॉलो करते हैं। खासतौर के आप अपना एक TikTok अकाउंट बनाकर वहां पर ये आप TikTok के सैडनेस की videos, poetry की videos अपलोड कर सकते हैं और वहां से अच्छा खासे लाइक्स, फॉलोवर्स, फेम्स ले सकते हैं। दोस्तों क्या आपको पता है कि आप TikTok से पैसे भी कमा सकते हो? हाँ दोस्तों, आप TikTok के पैसे कमा सकते हो। लाजमी नहीं है आपके पास वन मिलियन, टू मिलियन फॉलोअर्स हो। अगर आपके पास लाख फॉलोअर्स हैं, दो लाख हैं या कुछ हजार फॉलोअर्स हैं, लाइक फिफ्टी से ऊपर फॉलोअर्स हैं, फिर भी आप पैसे कमा सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो भाई कमेंट सेक्शन खुला है, जाओ जल्दी जल्दी कमेंट करो, बताओ कि भाई हाँ भाई इस पर वीडियो बनाओ, तो हमारी अगली वीडियो आपके पास आ जाएगी। आज की वीडियो शुरू करते हैं कि हम कैसे अपनी जो पोएट्री वाली वीडियो है वो बना सकते हैं TikTok के लिए अपने android फ़ोन के अंदर। तो उससे पहले अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पे नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी होगा। इसका बेनिफिट ये होगा कि हमारी हर ऐसी न्यू वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी और आप उसको सबसे पहले देख पाएंगे। चलो दोस्तों आज की ये इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करते हैं।
ओके गाइज, इससे पहले यार मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने यही आपको बताया कि आप कैसे अपनी पोएट्री की वीडियो बना सकते हैं। तो लोगों ने बहुत उसमें प्यार दिखाया, बट कुछ लोग थे यार जिनको समझ नहीं आ रही थी इन शॉर्ट के अंदर, क्योंकि उसके अंदर मैंने एप्लीकेशन इन शॉर्ट को आपको सजेस्ट किया था, उसके अंदर उनको थोड़ी डिफिकल्टीज आ रही थी। बट दोस्तों ये kinemaster, इसमें आप ईजीएस्ट वे है, आप ईजी से अपनी जो पोइट्री वीडियो है उसको बना सकते हो। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपने ये प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से जो एस्पेक्ट है, रेशियो है, वो आपने अपने मुताबिक सिलेक्ट कर लेना। अगर आप TikTok का बना रहे हो तो आपको नाइन रेशियो सिक्सटीन, अगर youtube वगैरह या कहीं और बना रहे हो तो आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम करते हैं सिक्सटीन रेशो नाइन वाला, क्योंकि इसमें थोड़ा स्क्रीन बड़ी हो जाएगी और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। सेम प्रोसीजर होगा अगर आप एस्पेक्ट नाइन रेशो सिक्सटीन सेलेक्ट करते हैं। तो हम ये वाला कर लेते हैं जिससे आपको ईजी समझ आ जाए। अगर आपको समझ आ गई तो आप खुद भी बना सकते हो, मेरा काम है आपको समझाना है, ठीक है। तो आपको उसके बाद क्या करना है, अगर कोई आपने फ़ोटो के ऊपर या अपनी पिक्चर के ऊपर पोइट्री लिखना चाहते हैं या वीडियो के ऊपर लिखना चाहते हैं तो सबसे पहले वो आपने यहाँ पे एक्सपोर्ट करवा लेनी है, ठीक है। वो कैसे करवाएंगे, मीडिया पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप, आप उसको मीन से ढूंढ सकते हैं। तो मेरा डाउनलोड के अंदर ही पड़ा हुआ है, तो मैं ये वाली वीडियो है इसको मैं यहाँ पर इंपोर्ट करवा लेता हूँ कुछ इस तरह। तो ये मेरी वीडियो है, एक आदमी चल रहा है, तो ये मैंने डाउनलोड कर रखी है। इसके ऊपर मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे कर सकते हैं। उसके लिए उसके मैं क्या करता हूँ, उसकी थोड़ी सी जो स्पीड है ना वो थोड़ी सी कम कर देता हूँ, थोड़ा स्लो मोशन में एक अच्छा लगेगा कुछ इस तरह, ठीक है दोस्तों। तो अभी हमको क्या करना होगा, अभी यहाँ जो हमारे अशार हैं, जो हमारी पोइट्री है, उसको हमको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो आप कैसे कर सकते हो, यहाँ आप लेयर्स पे क्लिक करके आपने टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके ऐसा, ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट तो नहीं कर सकते क्योंकि मैंने जो यार दूसरा कीबोर्ड इंस्टॉल कर रखा है अपने मोबाइल में, इसी वजह से मैं यहाँ पे पेस्ट कर पा रहा हूँ। अगर आपके पास android होगा, android का जो अपना होता है कीबोर्ड, तो इसके लिए आपको उस पर लिखना पड़ेगा अपनी उर्दू की राइटिंग करके, तो उसको आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको मैं जो फर्स्ट मेरा लाइन है उसको मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। तो ये हम इतना अशार को ख़त्म कर देते हैं और यहाँ तक हम अपनी एक फ़र्स्ट लाइन बना लेते हैं। उसके बाद कर लेंगे ओके। तो ओके कर लेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसा आ जाएगा। तो इस तरह से आप उसकी साइज़ को इंक्रीज़ या बड़ा छोटा कर सकते हो। तो हमने इसको यहाँ पर इतना कर लेते हैं, इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे ओके। तो उसके बाद हम यहाँ क्या करेंगे, इसके हम कलर से कलर को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से उसकी जो ड्यूरेशन है वो हम कितनी रखेंगे वो हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम उसका जो कलर है वो भी कुछ भी अगर आप रखना चाहें, लाइक रेड, येलो वगैरह जो भी आप यहाँ पे रखना चाहें, अशार का वही कलर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप फ़ॉन्ट का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ से आप कोई भी एक अच्छा सा फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने ये वाला सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद इन इन एनिमेशन जो जो अशार आई ये किस तरह है तो ये भी आपको बता को आपने देखे होंगे बहुत सी वीडियो जिसमें कोई ऐसे घूम के आता है, कोई ऐसे आता है, कोई साइड से आता है, कोई लेफ़्ट से आता है, तो इस तरह आते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे रख दिया मीन्स लेफ़्ट से आए, ठीक है। उसके बाद हम कर देंगे ओके, तो कुछ इस तरह हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद अब दोबारा प्लेयर पे क्लिक करेंगे तो इन आउट माना जब जाए तो किस तरह जाए, तो ये आया इधर से था और ये हम इसको करेंगे ऐसे इस तरह हम कर देते हैं, ओके कर देते हैं। उसके बाद दोबारा लेयर पे क्लिक करेंगे तो आपके पास नीचे बहुत से ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, लाइक ग्लो का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आउटलाइन का मिल देखने को मिल जाएगा, बैकग्राउंड का मिल जाएगा। अगर आप इस पर बैकग्राउंड डालना चाहते हो तो आप बैकग्राउंड डाल सकते हैं। अगर कोई कलर चेंज करना चाहते हैं बैकग्राउंड का तो आप ऐसे रेड पे रेड करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, लाइक इस तरह। तो आपका ये रेड कलर हो गया। या अगर आप नहीं रखना चाहते तो उसको आपका जो इसकी जो कैपेसिटेंस है वो भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो हमने ऐसा कर दिया, हम ब्लैक ब्लैक पे ब्लैक कर लेते हैं, ठीक हो गया। तो इस तरह हो गया। अभी नीचे ब्लाइंडिंग वगैरह का ऑप्शन आपको नहीं कुछ करना, आपने ये आपकी जो फर्स्ट लाइन आ गई है, ठीक है। इसको मैं अभी आपको प्ले करके दिखाता हूँ कुछ इस तरह। अगर आप इसकी स्पीड को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप इनकी एनिमेशन में जाएंगे, यहाँ पे आपको इस स्पीड देखने को मिल जाएगी, तो कितनी ज़्यादा जल्दी आए या देर से आए तो हम इसकी स्पीड पे भी काम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये हमारी फर्स्ट लाइन होगी। अभी सेम प्रोसीजर के साथ मैं इसके अंदर जो सेकंड लाइन है वो भी इंपोर्ट करूँगा, ठीक है।
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I play.
Okay guys, तो मैंने ना सारे जो लेयर्स हैं, जो अपनी स्टेटस है वो मैंने बना लिया है सेम प्रोसीजर के साथ। तो आपने ऐसे बना लेना है। तो अगर मैं आपके सामने बनाता तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो सकती थी। अभी हमारा जो लास्ट है वो है इसके अंदर वीडियो आडियो को एक्सपोर्ट करना। जो आप सेड पीछे आडियो लगाना चाहते हैं, कोई गाना लगाना चाहते हैं या अपनी वॉइस ओवर करना चाहते हैं तो आप वॉइस ओवर भी इसके ऊपर कर सकते हैं। लाइक ये जो नीचे बटन आपको देखने को मिल रहा है वॉइस वाला, तो यहाँ पर जाके अपनी वॉइस भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। बट हम इसके पीछे कोई साउंड लगाएंगे, कोई सैड सा साउंड, तो आपने क्या करना है, इसके लिए आपने ये आडियो वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास सामने आपके जो मोबाइल के अंदर साउंड होंगे वो बहुत से आ जाएंगे। तो आपने पहले ऑलरेडी अपने मोबाइल के अंदर जो सैड साउंड है वो आपने डाउनलोड कर रखने हैं। तो हम यहाँ फोल्डर में चले जाते हैं और यहाँ पे मैंने एक डाउनलोड कर रखा है, तो हम वो हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ऐड करने के बाद यहाँ पे हम इसको ऐसे कर देते हैं, इसके बाद ओके। तो यहाँ से हम देखते हैं भाई हमको कितना साउंड चाहिए वो हम यहाँ पे लगा देते हैं।
तो इस तरह हमारा साउंड आ गया है। अपने हमें जो आपको अच्छी लाइंस लगे हैं वो आप यहाँ लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर बस इतना ही लगा देते हैं। उसके बाद हम इसको वॉल्यूम थोड़ा इंक्रीज़ करके इसको जो गाने को बाकी को ट्रिम कर देते हैं इस तरह। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे इस पर क्लिक करके यहाँ फेड आउट को बंद कर देना है। जो आपकी लास्ट में वॉइस कम हो जाती है ना, ये प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अभी फाइनली जो आपकी वीडियो है वो तैयार हो चुकी है, बट मैंने आपको ये रेजोल्यूशन दूसरे रेजोल्यूशन में बना के दिखाई है, इसलिए आपको ऐसी दिख रही है। मीन्स अगर आप TikTok वाले पे जो है बनाएंगे तो पे आप अच्छे से यही प्रोसीजर फॉलो करके बना सकते हैं। अभी लास्ट टाइम मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ। जो यार मैंने ये जो मेरे आ रहे हैं टेक्स्ट आ रहे हैं ऊपर नीचे से, ये सारे आपको एनिमेशन के अंदर मिल जाएंगे। ये वाले एनिमेशन है, अगर आप एक एक करके चेक करेंगे तो आपको ये सारे एनिमेशन यहीं मिल जाएंगे। तो आप ये यूज़ करके बना सकते हैं। उसके बाद आपने यहाँ शेयर पे क्लिक करके अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है और जैसे आपकी एक्सपोर्ट आ जाएगी उसके बाद भाई आपने अपलोड कर देनी है यार, अपने स्टेटस लगा देने हैं, आपने अपने TikTok के ऊपर अपलोड कर देनी है। तो यही तरीका है जिससे आप अपनी जो sad poetry video है वो बना सकते हैं। उम्मीद करूंगा वीडियो पसंद आई होगी। आई है तो यार लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी होगा। ओके, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।